नमस्कार दोस्तों, आज की एक और फ्रेश वीडियो में हम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। दोस्तों, मेरा नाम है राज और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे जो है कि आप आइडिया सिम के जो कि कॉल हिस्ट्री और एसएमएस हिस्ट्री आप बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। कई बार क्या होता है कि हमें जो है कि आ, कोई नंबर होता है जिस पे हम कॉल किए रहते हैं या फिर हमने उसे सेव नहीं किया होता है, बहुत सारी प्रॉब्लम होती हैं। तो हमें ये लगता है कि अगर हम अपनी कॉल हिस्ट्री निकाल लें या तो वो हमें नंबर जो है कि हमने सेव नहीं किया था या फिर कोई नंबर हम जिस पे हमने कॉल किया था वो नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है और मुझे चाहिए। तो ऐसे में क्या होता है कि अगर आप कॉल हिस्ट्री निकाल लेते हैं तो आपने जिस जिस नंबर पे कॉल किया होगा वो सारे नंबर्स आपको मिल जाएंगे। तो आप अपना जो है कि इम्पोर्टेंट जो नंबर होगा उसे भी आप पा लेंगे। बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं आपके साथ, आपको कई बार ज़रूरत पड़ सकती है ऐसे जो है कि कॉल हिस्ट्री निकालने की। तो आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे कि कैसे जो है कि आप कॉल हिस्ट्री बहुत ही आसानी से निकाल पाएंगे, ठीक है। और दोस्तों एक और चीज़ है कि अगर आपके पास जो है जो है कि एंड्रॉयड फ़ोन नहीं है, आपके पास एक छोटा फीचर फ़ोन जो है कि कीपैड वाला फ़ोन है, अगर आपके पास वो फ़ोन है तब भी जो है कि आप आसानी से निकाल सकते हैं। इसमें क्या होगा कि इस केस में जो है कि आपके पास आपकी ईमेल आईडी पे जो है कि पूरी कॉल डिटेल की एक अटैचमेंट फाइल यानी कि आप पीडीएफ कह सकते हैं आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आप जो है कि बड़े ही आसानी से कहीं से भी आप जब चाहें निकाल सकते हैं। ऐसे में आपको क्या स्टेप करने होंगे ये सब चीज़ की जानकारी जो है कि आगे मैं वीडियो में देने वाला हूं। तो दोस्तों एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरे ध्यान से देखेंगे, थोड़ा भी आप स्किप नहीं करेंगे ताकि आपको सब कुछ सारे स्टेप अच्छे समझ में आए और आप जो है कि अपनी कॉल कॉल हिस्ट्री जो है कि आप आसानी से निकाल पाएँ। तो चलिए अब ज़्यादा बात ना करते हुए अब चलते हैं वीडियो की तरफ और वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों आपको जिस भी नंबर का जो है कि कॉल डिटेल निकालना है उसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, आ, आपको क्या करना है कि आ, जिस नंबर से निकालना है आपको उसी नंबर से जो है कि एसएमएस सेंड करना है। आपको सबसे पहले जाना है अपने एसएमएस में, वहाँ पे एक नया एसएमएस का भेजने के लिए क्रिएट करना है। One two three four five जो है कि आपको रिसिपेंट डालना है जिसको भी आपको सेंड करना है, और मैसेज में जो है कि आपको टाइप करना है ईमेल आईडी विदाउट स्पेस लिए हुए, मतलब आपको स्पेस नहीं लेना है, ईमेल आईडी लिख देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो है कि आपको अपना ईमेल आईडी लिख देना है। मैंने यहाँ पे जो है कि अपना ईमेल आईडी लिख दिया और यहाँ पे सिंपली जो है कि आपको सेंड कर देना है। आपको ध्यान देना है कि आपने जो है कि मैसेज सेंड किया है वो ये उसी का होना चाहिए जिसका आप जो है कॉल मतलब कॉल डिटेल्स निकालना चाहते हैं। तो गाइस हमने जो है कि सेंड कर दिया, यहाँ पे नल लिख के आ रहा है, इसका कोई वो हम नहीं लेंगे। फिर हमारे पास एक मैसेज आएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं इस पे लिखा हुआ है dear customer your email ID been updated as per your request serial number, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो हमारी ईमेल आईडी है जो है कि ऐड हो गई है। अब आपको सिंपली करना क्या है कि एक और मैसेज करना है, ठीक है। आपको एक और मैसेज करना है, तो दोस्तों हम जो है कि एक बार फिर से यहाँ पे जो है कि एक और मैसेज करने वाले हैं, वहाँ पे हमको लिखना है ई बिल, ठीक है। और जिस भी मंथ का आपको मतलब लेना है, जैसे कि मुझे मान लीजिए नवंबर का लेना है तो उसके थ्री वर्ड जो है कि स्टार्टिंग के लिखने होंगे, जैसे एन ओ भी या फिर हमें मई का लेना तो एम ए वाई, ठीक है। तो हमें सिंपली वहाँ के जो स्टार्टिंग के तीन वर्ड होते हैं वो हमें सिंपली बस यहाँ पे लिखना होगा। मैंने ई बिल लिख दिया। अब जैसे मुझे मान लीजिए चाहिए मई का ही चाहिए, ठीक है, तो मैंने लिख दिया एम ए वाई, ठीक है, और यहाँ सिंपली मैंने सेंड कर दिया। तो यहाँ सेंड होने के बाद हम थोड़ा सा और वेट कर लेते हैं गाइस। ओके, यहाँ पे फिर से जो है कि नल शो हो रहा है, लेकिन इसका कोई दिक्कत नहीं है, हम फिर से थोड़ा सा वेट कर लेंगे। तो दोस्तों थोड़ा सा वेट करेंगे तो हम लोग पास जो है कि एक और मैसेज आ गया, आप देख सकते हैं यहाँ पे, hello your request for detailed e bill with reference number is registered and will be proceed within, ये जो है कि डेट और टाइम दिया है कि कब तक जो है कि आपको मिल जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे hello your request for e bill with reference number is resolve, मतलब कि ये जो है कि हमारे ईमेल आईडी पे आ गया होगा। हमें सिंपली अब जाना है अपने जो है कि ईमेल आईडी पे, ठीक है, और हम जाते हैं अपने ईमेल आईडी पे और चेक करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम गए अपने ईमेल आईडी पे और यहाँ पे हम जाने के बाद उस ईमेल आईडी को चेक कर लेंगे। देखिए अब आप देख ही सकते हैं यहाँ पे जो है कि हमारा ईमेल आईडी पे एक आ गया है, अभी जस्ट आया, देख सकते हैं your prepaid invoice for ये जो है कि मेरा नंबर है। और आप देख सकते हैं फॉर मे मंथ के लिए। आप नीचे आएंगे थोड़ा सा तो ये बहुत सारा यहाँ पे देखिए गाइस, यहाँ पे जो है कि एक अटैचमेंट लगा होगा जिस पे जो है कि आपके मई मंथ यानी कि मई की जो कि पूरी कॉल डिटेल जितनी भी आपने आउटगोइंग एसएमएस और जो है कि कॉल्स वगैरह किए होंगे वो सारा जो है कि यहाँ पे दिखाई देगा, ठीक है। तो अभी हम कुछ देर थोड़ा सा वेट कर लेते हैं जब तक ये डाउनलोड होता है, उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे। तो दोस्तों ये थोड़ा सा टाइम ले रहा है। ओके, ये जो है कि अभी ओपन हो गया, आप देख सकते हैं गाइस यहाँ पे जो है कि वॉइस कॉल टाइप कितना देर मैंने बात किया है, ठीक है। आ, सारी चीज़ें जो है कि यहाँ पे आप आ गई है, यहाँ पे देख ही सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे नीचे देख सकते हैं, मतलब ये जो है कि नंबर वगैरह है, ठीक है, मैंने कब बात किया है क्या, ठीक है, कॉल टाइप वॉइस मैं यहाँ ये सारे जो है कि नंबर्स वगैरह हैं, ठीक है। ये पूरी जो है कि मई मंथ की पूरी कॉल लिस्ट जो है कि आ गई है, आप देख सकते हैं, ठीक है। जितने भी सारे मैंने कॉल वगैरह किए होंगे, जितने सारे मैंने मैसेजेस किए होंगे, हर एक चीज़ जो है कि ये आ गया है, ठीक है। तो ऐसे जो है कि आप भी अपने आइडिया सिम के जो है कि कॉल डिटेल्स निकाल सकते हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे जो है कि एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि इस वाले चीज़ में जो है कि आप आउटगोइंग सिर्फ निकाल सकते हैं कि आपने कहाँ पे जो है कि कॉल किया है, कहाँ पे कितने मैसेजेस किए हैं, कितने कॉल किए हैं, ये सारी चीज़ें, ठीक है गाइस। तो आप जो है कि यहाँ से निकाल सकते हैं बड़े ही आसानी से। तो ये बस आज के लिए बस इतना ही था गाइस।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप जो है कि ऐसी और वीडियो चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को जो है कि सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगती है तो आप इसे जो कि लाइक कर सकते हैं और अपने दोस्तों में भी है जो कि शेयर कर सकते हैं। और अगर आपके पास कोई सुझाव या कमेंट है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में आके जो है कि हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको किसी और कंपनी की कॉल हिस्ट्री कैसे निकालते हैं ये जानना है, जैसे कि वोडाफोन, एयरटेल, तो आप हमें जो है कि कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं ताकि हम अगली वीडियो जो है कि आपके हिसाब से जो है कि जिस भी कंपनी के बारे में आप बात करेंगे उसके बारे में जो है कि हम वीडियो बना के अपलोड करेंगे। ठीक है गाइस, तो मिलते हैं एक और नए फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए बाय।